ओम शांति। आज 26 अप्रैल 2023 हम सुन रहे हैं साकार हिंदी मुरली आज के महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हारा कर्तव्य है अविनाशी ज्ञान रत्नों की कमाई करना और कराना। दान पूछकर नहीं किया जाता, करके दिखाना है। प्रश्न, बाप की दिल में कौन सी शुभ आशा सदा रहती है? किस बात में बाप आप समान बनाते, बनाना चाहते हैं? उत्तर, बाप की दिल में सदा ही बच्चों को सुख देने की आशा ही रहती है। बेहद के बाप को कभी भी विकल्प व बुरा कर्म करने का संकल्प, दुख देने का संकल्प नहीं आ सकता, क्योंकि वो है ही सुखदाता। इसी बात में बाप अपने बच्चों को आप समान बनाना चाहता है। बच्चे सुखदाता बने, सुखदाता के बच्चे सुखदाता बने। बाबा कहते, मीठे बच्चे जांच करो, मेरी अंदर सदा शुद्ध संकल्प रहते हैं, विकल्प तो नहीं आते हैं, अगर आते हैं इसको चेंज करो, बदली कर दो। गीत है, मोकरा देख ले प्राणी जरा दर्पण में, पाप है कितना पुण्य है कितना तेरा जीवन में। ओम शांति। भगवानुवाच, यो किसने कहा मोकरा देख ले प्राणी? प्राणी कहा जाता है वास्तव में जीव आत्मा को। जीव आत्मा बच्चे हैं ना, बाप के बच्चे हैं, जानते हैं हम सब आत्मा है। इस समय हमारी आत्मा का बाप परमपिता परमात्मा है। ये जो शरीर है उनका बाप भी अब प्रजापिता ब्रह्मा है। दोनों को हम एक साथ तो देखने को मिलता है। हम बाप दादा की औलाद है। इस समय हमें यह अनुभव होता है। बाप बेट जीव आत्माओं को समझाते हैं, हे बच्चे अपनी दिल रूपी दर्पण में जांच करो कि कितना परसेंट हम पुण्य आत्मा बने हैं, कितना हम पुण्य करते हैं। मनुष्य तो इन बातों को नहीं समझते हैं ना कि दान पुण्य अविनाशी ज्ञान रत्नों का करना है, जमाना है, जमाना है, अविनाशी कमाई हमें जमा करना है। पारलौकिक पिता इस समय ये आह्वान करता है। यो भी अभी बुद्धि में आया है ना कि हमारा बाप, टीचर, गुरु सब कुछ वो एक बेहद का बाप है, थ्री इन वन। देह अभिमान टूट पड़ना चाहिए, टूट पड़ता भी है। उस बेहद के बाप को हमने आधा कल्प याद किया। याद करना भक्ति मार्ग से शुरू होता है। भक्त तो भगवान को याद करते हैं ना, समझते भी है भगवान एक है, हम आत्माओं का बाप वो निराकार है। साकार बाप तो जानवर आदि का भी सबका घर घर में होता है। बाकी यो बाबा हमारी वही परमधाम निवासी सच्चा बाबा है, टीचर है, सदगुरु है, हमको सच्चा बनाने के लिए आया है। पुण्य आत्माएं हैं तो सभी सचखंड में रहने वाली, तुम जानते हो ना। जितना बाप के साथ हम सच्चे रहेंगे उतना बाप के सचखंड में हमको ऊंच पद मिलेगा, डिग्रियां मिलेगी। इसके लिए अभी रेस चल रहा है। उस पढ़ाई से भी कोई बैरिस्टर बनता, कोई इंजीनियर बनता, कोई पक्का कोई कच्चा रह जाता। कोई की आमदनी लाख रुपया तो कोई की पाँच सौ रुपया भी मुश्किल। पढ़ाई पर मादार ठहराना, जितना पढ़ाई करेंगे उतना ऊंच पद मिलते रहेंगे। औरों को भी ध्यान दे पुण्य आत्मा बनाना है। बाबा हमें ऑर्डिनेंस सिखाता है, दिल से पूछना है हम कितना धारण कर और पुण्य करते हैं। अगर पुण्य नहीं करते तो जरूर पाप आत्मा ही रह जाते हैं। तो अपना मुखरा देखना चाहिए दिल रूपी दर्पण में। पिछाड़ी में बैठने वालों को तो मास्टर भी जानता है, टीचर भी जानता है, बाप भी जानता है। रजिस्टर से पता लग जाता है कौन क्या पुरुषार्थ करते, कौन क्या पुरुषार्थ करते। अब वो तो हुई स्थूल बात, यह है गुप्त बात। मम्मा बाबा धारण कराते रहते हैं, अविनाशी ज्ञान रत्न को धारण करो और कराओ। बाबा बार बार पुचकार देते हैं, खुद ही पुण्य आत्मा नहीं बनेंगे तो औरों को कैसे बनाएंगे। ये कोई दुनियावी बातें नहीं, यहाँ तो है ईश्वरीय बातें। जितना जो साहूकार होता है उतना उनको खुशी का पारा चढ़ता है। धन तो मनुष्य के पास बहुत है ना, अकबर में भी डालते हैं। तो इस समय फलाना सबसे साहूकार है, कितना तो ये न्यूज़ छपते हैं, नंबर बार तो होते ही है ना। यहाँ तो विनाशी धन की बात नहीं, यहाँ है अविनाशी ज्ञान रत्नों की कमाई करना और कराना की बात है, जो बाबा इस समय हमें देते हैं और खुला छुट्टी देते हैं। इसमें पूछने की बात नहीं रहती, पूछकर दान नहीं किया जाता, करके दिखाना होता है। इस समय बाबा हमें ये मार्जिन देते हैं। बाप कहते बच्चे दिल रूपी दर्पण में देखो हम कितना पुण्य आत्मा बने हैं। सिर्फ बाबा बार बार यही कहते हैं, हम सब नंबर वन पाप आत्मा थे, थे ना, पुण्य आत्मा भी नंबर वन थे। ये भी स्मृति बाबा दिलाते हैं। और फिर ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है, पुण्य आत्मा बन रहे हैं, ये भी हमें निश्चय हो रहा है। अब जितना जितना ये ज्ञान धन इकट्ठा करते हैं उतना साहूकार बनते हैं। यह है अविनाशी कमाई। ये विनाशी कमाई से हमें क्या होगा? ये शरीर का साथ खत्म हो जाएंगे। अविनाशी कमाई हमारा ढाई हजार साल प्रारब्ध बन हमको सुख दान करेंगे। उस विनाशी धन से हम बेगार बनते हैं और इस अविनाशी धन से हम साहूकार बनते हैं। तो मट्टा सट्टा अतला अर्थात अदली बदली करते हैं। यह है ज्ञान का मूल बात। तन मन धन सब कुछ हम बाबा को अर्पण करते हैं। बाबा फिर हमको ज्ञान रत्न भरपूर कर देते हैं जो प्रारब्ध बन जाता है, जिससे तुमको तन मन धन सब कुछ नया मिलता है, कांचन का शरीर मिलता है। वह देखो माया होती नहीं, माया का कोई बात नहीं, कोई का तो माया मन भटके ऐसा कोई परिस्थिति नहीं होगा। यह तो देखो मन माया के वश हो जाता है। मन सबसे जास्ती हैरान करने वाला है। योग नहीं है तो मन शैतान बन जाता है। तो देखना है हम बाबा से कितना धन लेकर और फिर दान करते हैं, ये देखना है जरूर। मम्मा बाबा भी तो तुम्हारी जैसे मनुष्य है ही ना, कान से सुनते हैं। निराकार बाबा इन ऑर्गन से बोलते हैं, तब तो हम सुन पाते हैं। हम ज्ञान से अपने को श्रृंगार कराते हैं। निराकार आत्माओं को अपना अपना शरीर है। यह है पुराना कलियुगी शरीर जो दुख देता ही रहता है, तो कर्मभोग हमें मिलता ही रहता है। बच्चे ये भी जानते हैं बाप आकर हमको सदा सुखी बनाते हैं। बाप मिला है तो अंदर खुशी से तालियां बजती रहती है, तब बाहर में भी बसती है, अंदर में भी बसती है। तो पहले संकल्प की ताली अंदर बसती है, फिर बाहर बसती है। पहले अंदर आएगा ना तो यो करे, फिर कर्म इंद्रिय से कर लेते हैं। तो जांच करनी चाहिए कि हमारे अंदर तो शुद्ध संकल्प आते हैं व विकल्प आते हैं। अगर आते हैं तो उसको हमें क्लीन करना चाहिए, बदलना चाहिए। संकल्प शुद्ध ख्याल को, शुद्ध ख्याल को विकल्प अशुद्ध ख्याल को कहा जाता। बेहद के बाप को कोई विकल्प थोड़ी ही आएगा, वो तो है ही सुखदाता, और हम सभी सुखदाता के बच्चे, सुखदाता हमें होना चाहिए। तुम्हारे पास विकल्प आएंगे किसको दुख देने के बाद विकर्म करने की, लेकिन बाबा का पास कोई विकल्प नहीं आएंगे। मैं तो तुमको हूबहू आप समान बनाने आता हो, तो सुखदाता के बच्चे सुखदाता बन जाओ। ये तो जानते हो ना, बाप हमेशा बच्चों को आप समान बनाते हैं। बच्चों को जन्म कोई दुख के लिए थोड़ी ही देते हैं। दुख तो कर्म अनुसार हर एक को मिलता है। इस समय बाबा हमें कर्म अकर्म विकर्म का गति समझाते हैं। माँ बाप की आशा रहती है ना कि बच्चे को बहुत खुशी रखे, परंतु माया की प्रवेश होता है। लौकिक बाप समझते हैं बच्चों को शादी कराए बहुत सुख देते हैं, परंतु पारलौकिक बाप कहते शादी किया माना बर्बादी किया।
हम तुमको ऐसा गोल गोल बनाते हैं जो स्वर्ग में तुम शादी करेंगे तो पाटरानी पाटराजा बनेंगे, झोलों में झूलेंगे। लौकिक बाप और पारलौकिक बाप की बुद्धि में देखो कितना रात दिन का फर्क है। इस समय माया के संस्कार मनुष्य में बड़े कार्य है, जैसे अजामिल जैसे पापी बन जाता है। मैं तो चाहता हूँ बच्चों को इतना सुखी बनाओ जो एकदम झूले में झूले। बेहद के बाप के दिल अंदर बच्चों के सुख के लिए कितनी फर्स्ट क्लास आशा रहती है। बाबा ये संकल्प करता है, वो संकल्प करता है। बच्चों को माँ बाप पैदा करते हैं तो माँ बाप की ही फिर तो सुखी बनाना है, है ना। बेहद का बाप भी चाहते हैं बच्चे सुखी बने, परंतु लौकिक और पारलौकिक बाप की बुद्धि में बहुत फर्क पड़ जाता है। बेहद का बाप कहते हैं एक मोच बाप के साथ बुद्धि का योग जोड़ो और सब लौकिक माँ बाप, मित्र संबंधी आदि जो भी है उन सबसे बुद्धि का योग तोड़ो। मैं तुम्हारा सब कुछ हूँ, मैं ही तुम्हारा पिता हूँ, मैं ही तुम्हारा माता हूँ। माया तुमको देखो हर बात में दुख दिलाएगी, मैं तुमको सुख का सागर बनाता हूँ। मैं खुद राजाओं का सुख नहीं भोगूंगा, मैं सतयुग में नहीं आऊँगा, तुम्हें राजा बनाऊंगा। परंतु कहेंगे तो सही ना, सुख का सागर, शांति का सागर, तब तो सुखी बनाता हो। यह राइट बात है। कितना अच्छी रीति समझाते हैं और कोई समझ ना सके, समझा ना सके बाबा का समान। भारत में ही गाते हैं ना, तमैव माताश्च पिता तमैव। ये राइट बात, इस समय का महिमा। यह महिमा कहाँ से आई? जो गाती ही रहते हैं, गाती रहते हैं। बाबा कहते हैं मुझ एक द्वारा तुमको सब सुख मिलते हैं, इसीलिए तुमको, तुमको कहते हैं और संग तोड़ो। बाबा का ये ऑर्डिनेंस है, देह सहित जो भी तुम्हारी संबंधी आदि है सबको भूल जाओ, अपने को देही अभिमानी समझो, ये प्रैक्टिस करो। बाप कितना गुलगुल बनाते हैं, कहते हैं तो मेरा ही सुनो, मेरा साथ योग लगाओ। जैसे मैं ज्ञान का सागर हूँ, सारी रचना को जानता हूँ, ऐसे तुम्हारी बुद्धि में भी यह सृष्टि का चक्र फिरना चाहिए। माता पिता कब बच्चों को दुख नहीं देते, कभी नहीं देते, दुख के लिए रचना नहीं रचते। और बाप कहते हैं बीती सो बीती, ड्रामा अनुसार अब गुल गुल पवित्र बनो, ये तुम्हारी एक तो बहुत बड़ा अभी फाउंडेशन है, तुम पवित्र बन जाओ। वहाँ तो विकारों की कोई बात नहीं होगा। सतयुग में महाराजा महारानी बनते हैं, सारी दुनिया कहती है सतयुग हेवन वाइसलेस वर्ल्ड है। क्यों? जब है तब तो कहते ना। वहाँ के देवी देवताओं को सब पूजा करते हैं क्योंकि पवित्र है, सर्वगुण संपन्न, सोलह कला तो सोलह कला संपन्न, फिर सोलह कला से कलाहीन बनता है। चंद्रमा भी देखो तो लास्ट में क्या बन जाता है, तो जिसको अमावस्या कहते हैं। ऐसे भी यहाँ भी ऐसे है, मनुष्य में कोई गुण तो अभी कोई नहीं है। सोलह कला तो क्या, एक कला भी नहीं है। एक कला भी ना रहे तो इसको घोर अंधेरा कहा जाता है, माया का राज्य कहा जाता। फिर कलाया आते आते सोलह कला फिर से तुम बन जाते हो। ये बाबा कहते रात दिन का खेल है। तो अभी तुम कलाहीन काले बन पड़े हो। ब्रह्मा की, ब्रह्मा को अंधियारा रात कही जाती है, ब्रह्मा का दिन सो ब्रह्मा का रात। ब्रह्मा को प्रजापिता कहा जाता। तुम कहलाते हो ना ब्रह्मा कुमार कुमारी। ये कितना बड़ा टाइटल तुम्हें मिलता है। पहले बीके की अंधियारा रात थी, अब सोजरी में आए हैं, फिर सोलह कला बनते हैं। जो सोलह कला सूर्यवंशी थे उनकी कलाएं कम होती गई और फिर सब कलाएं धारण कर रहे हैं। तुम धीरे धीरे तुम्हारा वो निश्चय आ रहा है। ऐसा धारण करते हैं जो सतयुग में सोलह कला संपूर्ण बनते हैं। जैसे राजा रानी सोलह कला संपूर्ण, वैसे ही लकी स्टार्स। तो जथा राजा रानी तथा प्रजा नंबर बार तो होते ही है। अभी तो राजाएं रंग बन गए हैं, रंग से फिर राजा बनेंगे। और बाबा कहते हैं इन सबको भूल अशरीरी बन जाओ, अपने को देही समझो, देही समझ, मित्र संबंधी आदि सबको भूलो। अब तुम सब कुछ बलि चढ़ते हो ना, हम तुमको अविनाशी ज्ञान रत्न देते हो। एक एक रत्नों की वैल्यू कोई दुनिया में कर ना सके। बाबा रूप बसंतों की कहानी सुनाते हैं, जिनके मुख से रत्न ही निकालते थे, बाकी तो सब भक्ति मार्ग के शास्त्र बना दिया है। सदगति करने वाला एक ही बाप है। ये ज्ञान सुनाते सुनाते योग का विद्या सिखाते तुम्हें सतयुग का मालिक बना देते हैं ढाई हजार साल के लिए। तो जो ज्ञान से तुम्हारी सदगति करते हैं उसको ज्ञान अमृत भी कहा जाता। ज्ञान मान सरोवर कहते हैं ना, अमृत भी कहते हैं ना, तो वहाँ पानी पिलाते हैं। ब्राह्मण लोग लोटी में पानी डालकर कहते हैं अमृत पियो। वास्तव में यह ज्ञान अमृत का बात है जो इस समय तुम्हें मिल रहा है। बाप कहते लाडले बच्चे, तुम देही अभिमानी बनो, माया छोड़ेंगे नहीं। तुम देही अभिमानी बनने की कोशिश करते हो, माया फिर देहाभिमानी बनाती है। यह लड़ाई नंबर वन है। माया देहाभिमानी बनाने एकदम खड्डे में डाल देती है, देरी नहीं करती। तो अपनी बुद्धि से काम लेना चाहिए ना, जबकि तुम्हें अष्टशक्ति मिला है। बाबा तो कहते हैं अच्छी रीति पढ़ो तो टीचर का भी नाम वाला होगा। बाबा, बाबा से इजाफा ले, लेने वाले हैं तुम, बाबा इजाफा देने वाले हैं। अच्छी रीति पढ़ने वालों को और पढ़ाने वालों को इजाफा जरूर मिलेगा। वाह वाह निकालती है। पद भी उच्च पाना है तो पहले पहले अपने दर्पण में देखो हमारा बाप के साथ लाभ है तो कितना मैं देही अभिमानी हूँ, कितना मैं रात दिन पुरुषार्थ करता हूँ। देहाभिमान आने से यात्रा में खारे हो जाते हैं। तो ये देहाभिमान आना नहीं चाहिए। बाप को याद करना भूल जाता है तो और ही दो कदम पीछे हट जाते हैं। एक तरफ फायदा होता है, दूसरी तरफ नुकसान भी हो जाता। देह अभिमानी बनते हो तो खाता भरता जाता है, पुण्य जमा होता है। माया कहाँ ना कहाँ घाटा डाल देती है। रेस्पॉन्सिबल बच्चे अपने खाते का विचार रखते हैं, चेक करते हैं, चेंज करते हैं, नहीं तो कोई दैवाला भी मारते हैं अगर चेंज ना करे तो। यो व्यापार ही ऐसा है, जो जमा भी होता ना भी होता है। माया भुला देती है ना, तो देखना है कितना बाप को याद करते और कितना औरों को आप समान बनाते हैं। व्यापारी तो सब हिसाब रखते हैं ना, नहीं तो व्यापारी नहीं अनारी कहेंगे। कोई तो बहुतों को सुख देते हैं। बच्चे बाबा को लिखते भी है कि बाबा फलाने ने ऐसा तीर मारा जो पाप आत्मा से पुण्य आत्मा मैंने बन गया, उन पर बलिहार जाते हैं। साथ में शरीर निर्वाह अर्थ कर्म भी करना, गृहस्थ व्यवहार में रहते बाप से व्यापार भी करना, योग बल से पापों को भस्म भी करना, औरों को पुण्य आत्मा बनाना है। यो है सारी बुद्धि का काम जो तुम इस समय करते हो। बुद्धि सालिम तब बनती जब बाप को याद करते, नहीं तो देह अभिमान में मित्र संबंधी याद आएगी और माया छोड़ेंगे नहीं। शिव बाबा की मत पर चलते चलते श्रीमत को भी कोई बार लात मार देते, फिर पदभ्रष्ट हो जाते, तो अंत में बहुत पछताएंगे, त्राही त्राही करेंगे। अच्छे अच्छे बच्चे तो सबके दिल पर चढ़ते, नाम भी वाला करते हैं। पांडव सेना में कौन कौन महारथी है और कौन कौन उस सेना में महारथी है, तुम सब जानते हो। तुम दोनों सेनाओं को जानते हो ना। अभी यो सभी समझने की बात है। कोई बिरले ही श्रीमत पर चल पाते हैं। श्रीमत पर ना चलने के कारण बाप का नाम बदनाम करते हैं, अर्थात लात मारते रहते हैं। यह है सत का संग, एक ही सत का संग है, दूसरा कोई हट्टी नहीं है। एक दो को आप समान बनाए स्वर्गों का मालिक बनाते रहते हैं। माया इतना पाप आत्मा बना देती है जो बाप को भी फरकती दे देती है। भक्ति मार्ग में सब सजनिया है, फिर बाप के रूप में अभी तुम बच्चे ही बने हो, कितना भाग्यशाली हो। फिर सजने भी हो तो सजनी को साजन की कितनी याद रहना चाहिए, जो तुम्हें अभी सांस भी कभी तो तुम्हें बाद नहीं जाना चाहिए, सांसों सांस में बाबा को याद करना चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार एक नंबर, रूप बसंत बन मुख से ज्ञान रत्नों निकालने हैं, योग से अपनी बुद्धि को सालिम बनाना है। नंबर दो, बाप समान सबको सुख देकर सुखदाता बनना है, कभी भी दुख देने का बुरा संकल्प व विकल्प नहीं उठाना है।
आज का वरदान, मन को श्रेष्ठ पोजीशन में स्थित कर पोज बदलने की ख्याल को समाप्त करने वाले सहज योगी भव। अर्थ है, जैसे मन की पोजीशन होती है ना, वो चेहरे के पोज से दिखाई देता है। कोई बच्चे कभी-कभी बोझ उठाकर मोटे बन जाते हैं, कभी बहुत सोचने के कारण, सोचने के संस्कार के कारण अंदाज से ही लंबे हो जाता है, और कभी दिल सख्त होने के कारण अपने को बहुत छोटा देखते हैं। तो अपने ऐसे पोज साक्षी होकर के देखो और मन की श्रेष्ठ पोजीशन में स्थित हो, ऐसे भिन्न भिन्न पोज परिवर्तन करो, तब कहेंगे सहज योगी आत्मा। स्लोगन, खुशियों के खान की अधिकारी आत्मा सदा खुशी में रहती और खुशी बांटती है। ओम शांति।